गुढ़ विधानसभा क्षेत्र के वार्ड क्रमांक 15 से अनशन मैन कामरेड लालमन त्रिपाठी ने कहा कि करेंगे विकास, हर एक गरीब हर एक जनता पर दिखाएँगे अपना विश्वास। जनता ने हमें विश्वास देकर जिताया है, हम जनता के हर एक मुद्दों पर खरे उतरेंगे। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा कामरेड लालमन त्रिपाठी ने। नमस्कार, मैं हूँ अंकित शुक्ला और आप देख रहे हैं PRATHAM NYAY NEWS। मैं आज एक ऐसी शख्सियत से जुड़ा हूँ, यूँ कह लें एक ऐसी शख्सियत के पास मैं हूँ जो बिना राजनीतिक बैकग्राउंड से संघर्ष करके आज जनता के दिलों में एक अपनी जगह बनाई है। जी हम बात कर रहे हैं जिला पंचायत सदस्य वार्ड 15 से अनशन मैन कामरेड लालमन त्रिपाठी जी का, जो जो संघर्ष करके एक ऐसे स्तर पर पहुँचे हैं जिनकी कायल हर एक जिला हर एक लोग हैं। सबसे पहले आपको बधाई देता हूँ और नमस्कार करता हूँ। आपने जो एक जीत ली है तो निश्चित तौर पर आपने परिभाषित किया है कि बिना बैकग्राउंड के एक राजनीति में आना आजकल संभव है।
मैं सबसे पहले मैं ये प्रथम न्यूज़ चैनल को मैं धन्यवाद देता हूँ और मैं ढेर शुभकामनाएँ देता हूँ। जो है तो मैं जहाँ तक ये है राजनीति में तो पंद्रह, मैं चौदह पंद्रह साल की उम्र से राजनीति से छात्र जीवन से जुड़ा हूँ। इसके बाद मैं संघर्ष करता रहा, वार्ड पंद्रह के लगातार जनता से जुड़ाव था मेरा। मैं चुनाव लड़े, जनता ने बहुत बहुत भर, भरपूर समर्थन दिए और उन्होंने हमको चुनाव जिताए। हम नहीं, जनता चुनाव जीती है। यहाँ का संघर्ष जीता है, यहाँ का आम नागरिक जीता है, यहाँ का गरीब व्यक्ति जीता है। इसी हिसाब से हम जो हैं पूंजीवाद को ठुकरा दिया है और ये सत्ता दल को ठुकरा दिया है और एक यहाँ का जन मतलब क्षेत्र का पंद्रह वार्ड का जन सेवक दिया है और जो जनता ने मेरे पर विश्वास जताया है उस विश्वास में हम खरे उतरने का पूरा प्रयास करूँगा।
अगर अब बात करते हैं आपके जो एक नाम के पीछे कामरेड आता है, क्योंकि बहुत सी जनता जानना चाहती है।
कामरेड मतलब साथी होता है।
जी।
अब चूँकि मैं भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का राज्य परिषद सदस्य हूँ और मेरे में कामरेड लगाते हैं, कामरेड मेरे साथी होता है, साथी लालमणि त्रिपाठी, इसलिए कामरेड लालमणि त्रिपाठी बोलते हैं।
हम्म। हम्म। किन मुद्दों को लेकर आप मैदान में आए थे और आज फतेह हासिल की है?
मैं तो सदैव अक्सर विभिन्न समस्याओं का मुद्दा उठाता हूँ। बिजली, सड़क, पानी, ये प्रमुख मुद्दे थे और जो गाँव में गाँव की समस्याएँ थी वो, वो भी मुद्दे मेरे साथ थे। खाई ये तीन तो प्रमुख मुद्दे थे। मैं अपने जीवन में मैं बिजली के लिए काफ़ी लड़ता था, कहीं ट्रांसफार्मर जला है, कहीं ट्रांसफार्मर नहीं लगा है, कहीं तार टूटा, केबल टूटी है, उस मुद्दे पर प्रकाश डालता था। दूसरी बार रोड जो उखड़ी पड़ी है, टूटी है, नहीं बनी है, उसमें मैं प्रयास करता हूँ। पानी है, पानी पे जो हैंड पंप नुकसान है, पाइप लाइन नहीं है, ये मैं इनमें मैं ज़्यादा फोकस करता था। और मैं किसान संगठन से भी जुड़ा हूँ, किसान आंदोलन से भी जुड़ा, आम जनता के ऐसे गरीबों का आवास नहीं है, भाई दुर्भाग्य है कि प्रधानमंत्री आवास लोगों को योजना लागू है, मिला नहीं अभी तक, बेचारे मकान बिना वंचित है। रोजी रोटी और कपड़ा मकान, ये भी मेरा मुद्दा है। गरीब को क्या चाहिए? रोजी चाहिए, रोटी चाहिए, कपड़ा और मकान भी चाहिए। तो मकान गरीबों को नहीं मिला है, बहुत सारे मुद्दा है, सब विभिन्न मुद्दों को लेकर मैं लड़ाई लड़ा हूँ।
आपके मैं क्षेत्र में रहा हूँ तो अभी जैसे कि लोगों ने कहा कि भविष्य में आने वाले कुछ समय में आप गुढ़ के एक विधायक के रूप में भी देखे जा सकते हैं।
जनता ही तय करेगी, जनता का मैं सेवक हूँ, जनता अगर चाहेगी तो उसके निर्णय जनता के हाथ है। अगर विधायक बनाना चाहती है तो मैं उसका, उनके आदेश का पालन करूँगा, वो जनता के हाथ निर्णय है।
अगर बात कर लेते हैं यहाँ शिक्षा की, आपके यहाँ से रीवा बहुत नज़दीक है, इसके बावजूद भी यहाँ के कुछ ग्रामीण इलाकों में अभी भी शिक्षा बहुत पीछे है।
शिक्षा में जब से व्यवसायीकरण हो चुका है, निजीकरण हो चुका है, शिक्षा और स्वास्थ्य ये तो दो, दोनों में निजीकरण हो चुका है। जो शासकीय विद्यालय है उसमें अध्यापक नहीं है, कोई सुविधा नहीं है। अब यहाँ तक कि जब सरकार की ये मंशा है, नीयत है कि शासकीय विद्यालय तोड़ने की साजिश रच रही है। निजीकरण है, निजी बड़े बड़े प्राइवेट विद्यालय में पैसा जाते हैं, आम गरीब बेचारा नहीं पढ़ा पाता और गरीब बेचारा शिक्षा से वंचित रह जाता है। तो हमारा तो ये भी प्रयास रहेगा कि शिक्षा हर पूरे ज़िले के अंदर जो शासकीय विद्यालय गाँव में है उनमें शिक्षक हो और छात्र की अच्छी पढ़ाई हो, ये पूरा प्रयास रहेगा मेरा।
बात करते हैं शिक्षा हो गई, रोजगार हो गया, स्वास्थ्य हो गया। अगर यहाँ पे कोई बड़ा गांव में, आपका क्षेत्र बड़ा गांव है, अगर कोई हुनर, कोई कला है, ग्रामीण स्तर होने के नाते वो ऊपर नहीं आ सकती, तो आप जब सदस्य बने हैं तो उन चीज़ों को कितना निहारते हैं कोई कला दबे ना?
नहीं, मैं चूँकि भारत संस्कृति में चाहे आपके खेल का कब हो, चाहे क्रिकेट हो, वॉली फुटबॉल हो, ऐसा कोई मैं बीच में कोई बच्चे अगर से अच्छे हुनर है तो मैं उसको बढ़ाने का प्रयास करूँगा। संगीत में हो चाहे हो, चाहे राग रागनी की बात हो, चाहे ऐसे संगीत कलाकार हो या हो, उनका मैं प्रयास करूँगा बढ़े। उनके बढ़ने से छे पूरे गांव का, पूरे क्षेत्र का, जिला प्रदेश का नाम रोशन होता है। और जब नाम रोशन होता है तो मैं गौरव की बात होती है। हम शिक्षा, अब मैं जो है, जो कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, साहित्यकार हैं, ऐसे पत्रकार हैं, ऐसे लोगों को बढ़ाने का, लेखक है, चित्रकार है, ऐसे लोगों को बढ़ाने का प्रयास पूरा करूँगा।
अब इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम उस चीज़ों पर आते हैं जो आपके निजीकरण पर है। हम बात कर लेते हैं कितना संघर्ष करना पड़ा आपको यहाँ तक पहुँचने के लिए।
मैं चूँकि लगातार संघर्ष में मैं चौदह पंद्रह वर्ष की उम्र से मैं संघर्ष कर रहे हैं। मैं छात्र जीवन से बड़े बड़े आंदोलन में शामिल हुए, बहुत सारे अभी तो संघर्ष कर रहे हैं। हम लोग जो है तो एक गरीब परिवार से लोग हैं। जनता केवल हमको जो चुनी है, जनता हमको जो आशीर्वाद दी है, केवल संघर्ष के और ईमानदारी की वजह से हमको आशीर्वाद दी है। और जनता के भरोसा विश्वास में खड़े उतरने का पूरा प्रयास करूँगा। ऐसा सबसे बड़ा जनता का आशीर्वाद है, मतदाता का आशीर्वाद है।
2000 मतों से आपने जीत हासिल की है। ये आंकड़ा दर्शाता है कि विधायकी के अगर आप चुनाव लड़ते हैं तो इन आंकड़ों को लेकर काफ़ी पूर्ण सोच होती है आपकी।
हाँ, जो कि पच्चीस सौ चौवालीस वोट के मैं हमने चुनाव जनता ने जिताई है। और ये है, अगर जनता का ये दुख है, जनता का विश्वास है, मतदाता का है कि हमको विधानसभा में आना चाहिए, तो मैं विधानसभा में आऊँगा तेईस में।
देश में बढ़ रही महँगाई, जो हाल ही में दूध, दही और अन्य चीज़ों में जीएसटी लागू हुआ है, तो देश में महँगाई आपको किस तरह जानती हुई दिखती है?
देश, पूरे देश के अंदर जो महँगाई है, आलम पहिया है। ये जीएसटी से इतना टैक्स, आप बताइए, जैसे पेट्रोल है, पेट्रोल जो है दूसरे विदेशों में पेट्रोल सस्ता है, भारत में महँगा है। जो प्रदेश का इतना टैक्स लग रहा है, बैड टैक्स लग रहा है कि आदमी खरीद नहीं सकते। बगल में यूपी है, हमसे हमसे बगल में यूपी लगा है मेरे से, हमारे यहाँ से तेल सस्ता है। मेरे यहाँ से, मेरे यहाँ जो है तो हर चीज़ महँगा है, हर जो लें जीएसटी लग जाएगा। आम आम सामान्य परिवार, आम नागरिक ये जीएसटी से, ये टैक्स से मार खा रहा है। ये महँगाई का आलम है। सरकार ने चाहे पेट्रोल, ये रसोई जैसे गैस में महँगाई कर दी, अब बचाए कि गरीब का चूल्हा नहीं जल पाएगा। बहुत सारी महँगाई भाई, इसका मैं विरोधी हूँ। हम ये कहते हैं कि सब महँगाई कम होना चाहिए, तब आम नागरिक, आम जनजीवन, आम गरीब आप बेचारा भोजन, कपड़ा, मकान व्यवस्था कर सकता है, नहीं नहीं कर पाएगा।
शिक्षा, महँगाई, देश का मुद्दा, इस पर बात होने के बाद आप अपने विधानसभा में जो युवा बेरोजगार हैं उनके लिए क्या कुछ सोच के रखे हैं?
मैं मैं से मेरे यहाँ बदवार में गुड़ में सोलर प्लांट लगा है। यहाँ उसका नियम है, जहाँ स्थानीय प्लांट लगते हैं उसमें सत्तर से पचहत्तर परसेंट स्थानीय लोगों को रोजगार दिया जाएगा। और जो उसकी विकास क्षेत्रीय विकास निधि होती है, वो उसको क्षेत्र के अंदर विकास करना चाहिए। सोलर प्लांट के अंदर अब स्थानीय लोगों को रोजगार नहीं दिया गया है, निजीकरण वहाँ भी है। मैं उस इस मुद्दे पर एक आध दो बार, तीन बार आवाज़ उठा चुका हूँ। अब इसके बाद उठाने का पूरा प्रयास करूँगा, यहाँ के स्थानीय लोगों को रोजगार की मांग करूँगा, आंदोलन करूँगा, प्रदर्शन करूँगा, <coughs> जनता के लिए मैं संघर्ष करूँगा, जेल भी जाऊँगा, रोजगार यहाँ के नौजवानों का, छात्रों का, नौजवानों को रोजगार दिलाऊँगा।
एक अपने क्षेत्र के युवा अपने क्षेत्र की जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
हम तो यहाँ के नौजवान क्षेत्र में पहले संदेश देते हैं कि नशे से दूर रहें, ये और दूसरे नंबर मेहनत करें, अपने शिक्षा में ध्यान दें और उनको रोज़गार के प्रति अपने ध्यान दें। और मैं उनको ये देता हूँ कि भाई आपने हमको नौजवान लोग चुने हैं और उनका भरोसा है तो मैं उनकी लड़ाई, उनकी आवाज़ को दबने नहीं दूँगा, झुकने नहीं दूँगा, बिकने दूँगा, बिकने नहीं नहीं दूँगा। और वो जो है तो आवाज़ उनकी उठाता रहूँगा जब तक रोज रोज़गार नहीं दिला देंगे।
आपने सुना और आपने देखा कि कामरेड लालमणि त्रिपाठी ने जियो जिन मुद्दों को उठाया है, बेशक वो आज के ज़रूरत के मुद्दे हैं और उन मुद्दों पर बहस भी होनी चाहिए और चर्चा भी होनी चाहिए, चाहे वो महंगाई का मुद्दा हो, चाहे बेरोज़गारी का मुद्दा हो, चाहे शिक्षा हो, चाहे रोज़गार हो। तब तक आप बने रहे अगले किसी और हस्ती के साथ। नमस्कार।